दोस्तों देखिए यहां पर जो हमारे घर के पास में दय द्वावा का मंदिर है यह दिख रहा है इसको देखिए तो यहां पर अभी पूजा उजा हो गई है यहां कई लोगों के कुल देवता है यहां तो यह बकरा करा देते हैं तो यह देखिए नदी के किनारे पर और यह इतनी भीड़ है यहां पर यह देखिए और आज बक्रे का प्रोग्राम है देखिए किती भीड़ है इनका टेंट वगेरा यहीं लगता है हमारे घर के पास में हर इस मेहने में बहुत लोग आते हैं बक्रा देने के लिए और गाउं में यह चीजे ज्यादा चलती है पूजा अब आप अब दोस्तों नमस्ते रादे रादे आप सभी का स्वागत है सुन दे ब्लॉग में तो आज का ब्लॉग थोड़ा लेटी स्टार्ट कर रही हूं है क्योंकि टाइम नहीं मिल पाया और चलिए अब बनाती हूं में चाय तो आपको मिलती हूं चाय बनाते समयं यह स्ट्भाशा रिचाय दिकी के वन गई सब्सक्राब्ताब ले लिए अप्टाथी चाय और अब लेन स्ट घर के दूद की चाय का टेश्टी अलग लगता है ब्लॉग को दूद की चाय तो गंडंटि अच्छी नहीं लगती थी कि मेरा बेटा मुबाइल चला रहा ऐसा कमल के अंदर दब कर बच्चों को जब और चाय चाय करने लगा तो मैंने ठीके बना के देती हूं तो इसके अंदर घुसा है और मुबाइल चला रहा है क्यों प्रती क्या कर रहा है मंबी को सब पता हो जाता कि बच्चे कर को रहा है कि मईडाली को देखिए पर देखिए हमाई डउली नहीं दिखा नब इनन दिखा न दिल्गा आब अमें ऐसे बैठू की दो कैसे अब तेरे लाड़ निगा बैटू इस देखो कैसे होगी नहीं आना ऐसी सिक्री लाड़ करना मुंडी हिलाएगी रधी देखो कैसे लाड़ करती है मार खाती पे नहीं बॉल रही है कि यह racist हो गई है और अभी हमें अंदर रहुंगी दब छिल आएगी वो में को झी झी तो हमारी बहुत अच्छी है जरासा भी पढस्पाइसान नहीं करते और परी बहुत अच्छी वह भी बहुत अच्छे से ज्याहदा परिशान में करती है